हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके यूट्यूब चैनल INVEST FOREVER में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। <clears throat> जैसे कि हमने आप, आपसे प्रॉमिस किया था कि हम यहाँ पर TECHNICAL ANALYSIS, okay, TECHNICAL ANALYSIS से रिलेटेड यहाँ पर एक सीरीज लेके आएंगे और जिसमें हम अलग-अलग चीज़ों से रिलेटेड बातें करेंगे, जिसमें हम कैंडल, जिसमें हम यहाँ पर आ, किस तरीके से यहाँ पर एक कैंडल फॉर्मेशन होता है, तो कैंडल के बेस पे हमें बाइंग करनी है, कैंडल के बेस पे हमें सेल करना है, हमें कब यहाँ पर आ, यहाँ पर ऊपर के लेवल पर बेचना है, कब नीचे के लेवल पे खरीदना है, ये सारी की सारी चीजें, ट्रेंड लाइन क्या होती है, हॉरिजॉन्टल लाइंस क्या होती है, वो सब चीज हम यहाँ पर यहाँ पर सीखते हुए नजर आएंगे। तो एक एक करके धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप, ओके, हम यहाँ पर पार्ट्स में यहाँ पर एक पूरा का पूरा एक सीरीज लेके आएंगे, जिसे अगर आप सीख लेते हैं तो आपको बेसिक टू एडवांस, और अगर बात करें आपको इतना कुछ आ जाएगा कि आप चाहे फ्यूचर्स करते हो, ओके, चाहे आप फ्यूचर्स करते हो या फिर आप यहाँ पर ऑप्शंस करते हो, ओके, किसी भी तरीके की ट्रेडिंग करते हो, चाहे आप इंट्राडे करते हो, चाहे आप यहाँ पर स्विंग ट्रेड करते हो, या चाहे आप यहाँ पर इन्वेस्टमेंट ही क्यों ना करते हो, कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट में भी यहाँ पर TECHNICAL ANALYSIS का बहुत बड़ा रोल होता है। TECHNICAL ANALYSIS का इन्वेस्टमेंट में रोल होता है, इतना नहीं होता बट उतना होता है, इस चीज को थोड़ा सा याद रखिएगा। तो उसी सीरीज को हम यहाँ पर शुरू करने जा रहे हैं और धीरे धीरे थोड़ा थोड़े टॉपिक को यहाँ पर स्टार्ट करेंगे और स्टार्ट करके यहाँ पर एंड करते हुए नजर आएंगे। और TECHNICAL ANALYSIS में जितना भी मुझे आता है वो मैं आपको बताऊंगा, जितना मैं और आगे सीखूंगा वो आपको बताऊंगा। धीरे धीरे यहाँ पर सब चीज यहाँ पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर मिलता हुआ नजर आएगा। और यही चीजें सिखाने के लिए बड़े बड़े लोग यहाँ पर आपसे कोई अलग अलग क्लासेस लेता है, कोई यहाँ पर चैनल में आपको बताएगा कि यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ, यहाँ पर ब्रेकडाउन हुआ, आप लोग वहाँ फंस जाते हैं, ट्रैप हो जाते हैं और आप यहाँ पर चीजें समझ नहीं पाते। और यहाँ पर उस चीज को वो समझाने के लिए यहाँ पर वो अपनी क्लासेस देते हैं, या फिर आपसे कोई आप अगर बाहर जाते हैं एनएससी बीएसई में, वहाँ पर क्लासेस होती है एक से डेढ़ लाख रुपए की, ओके, वहाँ पर आपको पैसा पे करना पड़ता है। वो यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट आपको इतना समझाया जा रहा है कि आप इसके बेसिस पे कहीं भी किसी भी CHART को यहाँ पर उठाएंगे रैंडमली और के और यहाँ पर उस CHART पे यहाँ पर आप उस चीजों को अप्लाई करके आप समझ पाएंगे कि एग्जैक्टली हमें यहाँ पर करना क्या है। और इतनी भी नॉलेज आपने ले ली तो देखिए ट्रेडिंग में तो इतना पैसा नहीं बनता, टू बी वेरी फ्रैंक। और यहाँ पर पैसा अगर आपको बनाना है तो इन्वेस्टमेंट में बनेगा, बट यहाँ पर ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट, टेक्निकल और फंडामेंटल जब इंक्लूड हो जाएंगे तो याद रखिए अच्छा पैसा बनता हुआ नजर आएगा। तो आइए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं, जानते हैं, चीजों को समझते हैं कि क्या है क्या नहीं है TECHNICAL ANALYSIS में। बट एक बात बताना चाहता हूँ कि थ्योरी देखिए थ्योरी पढ़ना अच्छी बात है, ओके, जरूरी भी है, बट थ्योरी के से अच्छा है कि हम यहाँ पर प्रैक्टिकल करके देखें। ओके, यहाँ पर CHART पे मैं आपको सारी चीजें बताऊंगा। ओके, और जितनी भी चीजें हैं मैं यहाँ पर अगर जिस भी टॉपिक से रिलेटेड मैं यहाँ पर वीडियो बनाऊंगा वो मैं यहाँ पर आपको गूगल पे यहाँ पर दिखाऊंगा, उस चीज से आपको यहाँ पर चीजें समझ में आती हुई नजर आएगी। तो यहाँ पर वीडियो में आगे बढ़ेंगे, जानेंगे, बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े रिक्वेस्ट करूंगा INVEST FOREVER चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि जब भी मैं वीडियो बनाऊं आपको सबसे पहले वीडियो मिले और यहाँ पर वीडियो देख के आप यहाँ पर अच्छा खासा पैसा यहाँ पर मार्केट से कमा सके, सीख सके। और सीखेंगे तो थोड़ा टाइम देंगे तो पैसा तो ऑटोमेटिकली बनता हुआ नजर आएगा। केवल एक ट्रेड इन अ ईयर अच्छा खासा पैसा बना सकती है, इस चीज को याद रखिएगा। तो आइए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो TECHNICAL ANALYSIS होता क्या है? Uh, analysis methodology for forecasting the direction of the price through the study of past market data, uh, primarily price and volume। तो हम क्या कहते हैं कि यहाँ पर सिंपली हमारे पास CHART ओपन हो गया। हम सबसे पहले देखेंगे कि ये जो ये पर्टिकुलर CHART है वो कितना बड़ा CHART है, कितना लंबा CHART है और कितने पीरियड का यहाँ पर CHART हमें यहाँ पर नजर आता है। यहाँ पर हम आ, तो उस चीज से हमें समझ में आता है कि इसमें PRICE ACTION क्या होता हुआ नजर आया है, कि शेयर यहाँ पर अच्छा है या शेयर बेकार है, कब यहाँ पर बाइंग आई है, कब यहाँ पर सेल आई है, कब यहाँ पर SUPPLY आई है, कब यहाँ पर DEMAND आई है, कब यहाँ पर शेयर अच्छा भागा है, कब यहाँ पर शेयर गिरा है। वो सारी की सारी चीजें हमें यहाँ पर TECHNICAL ANALYSIS के बेसिस पे, CHART को जब हम ओपन करते हैं उसके बेसिस पे हमें यहाँ पर पता चलती हुई नजर आती है। तो अब करना क्या है, अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं थोड़ी सी आ, एक एक करके एक एक टॉपिक की। तो सबसे पहले आज का जो टॉपिक है, ओके, डेली वीडियोस आएंगी, ओके, कभी कभी बीच में रह जाएगी, कोई इशू नहीं है, आ, वो अगले दिन आ जाएगी, बट एक एक करके वीडियो आएगी। और सबसे पहले हम सीखने वाले हैं यहाँ पर SUPPORT और RESISTANCE। ओके, यहाँ पर SUPPORT और RESISTANCE को आप यहाँ पर समझेंगे सबसे पहले, उसके बाद हम यहाँ पर समझ में आएगा कि कैंडल क्या होती है, उसके बाद हम यहाँ पर धीरे धीरे समझे कि ट्रेंड लाइन क्या होती है। ये सब चीज हम धीरे धीरे यहाँ पर एक एक स्टेप बाय स्टेप मैं अपने हिसाब से आपको समझाऊंगा और मुझे आशा है कि आप यहाँ पर एंजॉय भी करेंगे और चीजों को सीखने में भी यहाँ पर ध्यान देंगे। तो यहाँ पर हम बात करें SUPPORT की। सबसे पहले आपने देखा होगा लोग यहाँ पर आते हैं, आते ही साथ बताने लग जाते हैं कि ये SUPPORT बन गया, ये RESISTANCE बन गया, ओके। और यहाँ पर अगर बात करें ये SUPPORT बन गया, ये RESISTANCE बन गया, अब यहाँ पर बात करें तो यहाँ, यहाँ SUPPORT बन गया, ये यहाँ पर RESISTANCE बन गया। तो इस तरीके की बातें होती रहती है और काफी लोग यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं कि एग्जैक्टली यहाँ पर ये क्या बोल रहे हैं। ओके, बिगिनर्स को समझ में नहीं आती और SUPPORT और RESISTANCE होता क्या है, क्या SUPPORT यहाँ पर ये SUPPORT है या ये RESISTANCE है या ये RESISTANCE है या ये SUPPORT है, वो चीज हम यहाँ पर समझेंगे।
तो SPORT होता क्या है? SPORT यहाँ पर जैसे कि आप हिंदी में भी अगर देखेंगे SPORT मतलब एक चीज आ गई है, यहाँ एक SPORT बन गया है, ओके, और यहाँ पर SPORT बनने के बाद अब यहाँ से चीजें गिरेगी नहीं। यहाँ पर आशा लगता है कि यहाँ पर हमें एक SPORT मिल गया है, ओके, और SPORT मिलने के बाद यहाँ से चीजें गिरेगी नहीं, यहाँ से चीजें ऊपर भागेगी। या RESISTANCE की बात करें कि RESISTANCE क्या होता है, RESISTANCE मतलब होता है कि यहाँ पर पुश करना पड़ेगा बहुत ज्यादा, ओके, यहाँ पर रजिस्टर रेजिस्ट करना पड़ेगा, यहाँ पर ताकत लगानी पड़ेगी, ओके, अगर और यहाँ से चीजें या तो गिरती हुई नजर आएगी, और अगर हम ताकत लगा के बहुत तेज ताकत लगा देते हैं तो याद रखिए यहाँ से चीजें ऊपर जाती हुई नजर आएगी, और इस तरीके से SPORT और RESISTANCE का खेल समझ में आता है। तो अगर हम डेफिनेशंस पढ़ते हैं, as the name suggest support, support is something that prevent the price from falling further. तो मतलब क्या है कि यहाँ पर SPORT का मतलब है कि यहाँ से अब चीजें, यहाँ पर प्राइस गिरेगा नहीं, यहाँ से अब बाइंग आती हुई नजर आएगी, तो ये एक SPORT बन गया। Okay, the support level is the price point on the chart where the trader expect maximum demand coming into the stock index. Whenever the price falls to the support line it is likely to be bounce back. तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि यहाँ पर जब भी SPORT हम कहते हैं कि यहाँ पर SPORT बनता हुआ नजर आ रहा है, तो इसका मतलब है कि यहाँ पर अब DEMAND आएगी, और जैसे ही DEMAND आएगी तो यहाँ पर PRICE ACTION होता हुआ नजर आएगा और चीजें धीरे धीरे यहाँ से गिरने की जगह, जैसे यहाँ पर लगातार गिरावट हो रही थी, ओके, इससे पहले भी आप देखेंगे यहाँ पर यहाँ से लगातार गिरावट होती हुई नजर आ रही थी, एक अच्छा खासा SPORT बना, उसके बाद चीजें धीरे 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 करके ऊपर जाएंगी, ओके, और ये ये बताते हैं कि यहाँ पर एक SPORT बन गया। तो इसके अलावा हम बात करें RESISTANCE की, तो RESISTANCE इसका जस्ट अपोजिट होता है। तो यहाँ पर देखिए resistance level is a price point on the chart where trader expect maximum supply, okay, इसका मतलब है सेलिंग इन स्टॉक्स। तो हम अगर बात करें जैसे कि SPORT में यहाँ पर DEMAND आ रहा था, RESISTANCE पे यहाँ पर SUPPLY आता हुआ दिखाई देगा। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है यहाँ पर जो हमारे ट्रेडर्स होते हैं, ओके, वो सोचते हैं कि यहाँ से अब SPORT बन गया है तो यहाँ पर हम बाइंग करेंगे, मतलब नीचे बॉटम पे हम बाइंग करेंगे, हम यहाँ पर से बाइंग करेंगे तो अच्छा खासा हमें प्रॉफिट होता हुआ नजर आएगा। अब यहाँ पर से बाइंग आएगी, सेलिंग नहीं आएगी। बट RESISTANCE जब बनता है तो RESISTANCE में हमें पता चलता है कि यहाँ से गिरावट आती हुई दिखाई देगी, यहाँ से अब चीजें ऊपर नहीं जाएगी, यहाँ से गिरावट आती हुई दिखाई देगी। तो ये होता है RESISTANCE और support. The resistance level is always above the current market price, okay, the like likelihood of the price rising of the resistance level, consolidation, absorbing all supply and decline in high. तो सिंपल समझ में आ गया कि SPORT में हमें यहाँ पर बाइंग आती हुई दिखाई देती है और यहाँ पर RESISTANCE में आपको गिरावट होती हुई दिखाई देती है, सेलिंग आती हुई दिखाई देती है। बट यहाँ पर आप देखेंगे कि हम कॉफी अभी क्या हो रहा है, अभी यहाँ पर देखिए एक SPORT बना, हमने कही यहाँ पर एक SPORT बन गया है, ओके, बट उस SUPPORT को यहाँ पर तोड़ा, तोड़ के यहाँ पर बन, यहाँ पर और गिरावट हुई। तो अब देखिए SUPPORT तो बना बट कुछ टाइम के लिए SUPPORT बना, उसके बाद यहाँ पर गिरावट आती हुई दिखाई दी। तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पर ब्रेकआउट भी होता है और ब्रेकडाउन भी होता है। यहाँ पर अब ब्रेकडाउन हो गया, बट अब यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर देखेंगे कि देखिए यहाँ पर RESISTANCE दोबारा बना, बट RESISTANCE बनने के बाद यहाँ पर जब RESISTANCE टूटा तो यहाँ पर दोबारा बाइंग आती हुई दिखाई दी और ये धीरे धीरे करके क्या हुआ, ब्रेकआउट हुआ। तो काफी लोग जो ट्रेडर्स होते हैं वो केवल या तो यहाँ पर SUPPORT पे बाइंग, यहाँ पर आ, क्या करते हैं, ब्रेकडाउन आने पर सेलिंग करते हैं और RESISTANCE आने पर यहाँ पर बाइंग करते हैं। क्यों करते हैं, उससे रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करते हुए दिखाई देंगे। तो अब यहाँ पर आप देखेंगे SUPPORT और RESISTANCE कैसे निकालते हैं किसी भी स्टॉक्स का। ओके, मैं यहाँ पर नीचे से ले रहा हूँ ताकि आपको चीजें समझ में आए कि यहाँ पर कब SUPPORT बना और कब RESISTANCE बना। तो यहाँ पर जो भी चीजें, जैसे कि यहाँ पर एक मैं यहाँ पर सीधे एक लाइन ले लेता हूँ, हम यहाँ पर इस वाली लाइन को यहाँ पर देखेंगे। ओके, इस वाली लाइन को हम यहाँ पर देखेंगे, इस वाले पैराग्राफ को हम देखेंगे, इस वाले ट्रेंड को हम यहाँ पर देखेंगे तो आपको चीजें और थोड़ा सा समझ में आएगी। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर एक लाइन मैंने यहाँ पर ड्रॉ कर दी, देखिए ये ड्रॉ कर दी, इसके बाद एक लाइन मैंने यहाँ पर ये ड्रॉ कर दी। अब देखिए यहाँ पर इस पर्टिकुलर पीरियड पे यहाँ पर देखिए ये लग रहा था कि यहाँ पर ब्रेकआउट होता हुआ नजर आएगा, जैसे कि मैं अभी बता रहा था कि यहाँ से ब्रेकआउट हुआ तो यहाँ से समझ में आता है कि यहाँ पर काफी लोग ट्रेडर्स आएंगे, खरीदेंगे, खरीद के यहाँ पर, और यहाँ पर कब खरीदा जाएगा वो मल्टीपल कंफर्मेशन के साथ होता है। उसमें क्या क्या होता है वो हम आगे जब पढ़ेंगे, कैंडल्स पढ़ेंगे, ट्रेंड लाइन पढ़ेंगे और बहुत सारी चीजें पढ़ेंगे, तब हमें चीजें समझ में आएगी। तो यहाँ पर हम बात करें अभी की, तो हम यहाँ पर केवल RESISTANCE और SUPPORT यहाँ पर देख रहे हैं। तो RESISTANCE की अगर हम बात करें, अगर यहाँ से ये अभी इसके लिए क्या बना हुआ है, देखिए यहाँ पर एक पॉइंट था, इसके बाद यहाँ पर एक पॉइंट बना, ओके, इसके लिए RESISTANCE बन गया, मतलब यहाँ पर पुश कर रहा है, RESISTANCE कर रहा है, रेजिस्ट कर रहा है, यहाँ पर ये इसे बार बार यहाँ पर रोक रहा है। ओके, अगर यहाँ पर इसे बहुत ज्यादा ताकत लगा के, बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग लगा के, बहुत ज्यादा बाइंग यहाँ पर आ जाती, ओके, तो यहाँ पर क्रॉस करके ऊपर की तरफ जो यहाँ पर होता हुआ दिखाई दिया, ओके, वो यहाँ पर होता हुआ दिखाई दे देता और वो यहाँ पर बाइंग की लेवल आ जाता और RESISTANCE टूट जाता और इसे ब्रेकआउट कह देते। बट यहाँ पर ये RESISTANCE था तो इसे तोड़ना बहुत यहाँ पर मुश्किल था। तो जैसे कि यहाँ पर RESISTANCE की डेफिनेशन भी है कि यहाँ पर क्या आ रहा है, एक्सपेक्टेड मैक्सिमम SUPPLY, मतलब क्या है इन टर्म्स ऑफ सेलिंग, मतलब यहाँ पर सेलिंग की यहाँ पर कोशिश हो रही है कि यहाँ पर देखिए RESISTANCE आया। तो मोस्टली जब हम स्विंग ट्रेड की बात करते हैं तो मैं भी आपको यहाँ पर बहुत पहले यहाँ पर जब वीडियोस बनाते थे तो आपको बताता था कि यहाँ पर नीचे जब हम खरीदते हैं तो यहाँ पर आने पर हम यहाँ पर बेच देते थे, बट काफी लोग यहाँ पर खरीदते हैं जब ब्रेकआउट होता है, बट यहाँ पर हम बेच देते हैं। तो मोस्टली चीजें क्या होती है, यहाँ पर हम बेच देते हैं और उस वो क्या होता है उस केसेस में हम डाउन ट्रेंड और, और अप ट्रेंड यहाँ पर बहुत सारी चीजें यहाँ पर डिपेंड करती है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर ये इसके लिए RESISTANCE हो गया जो कि यहाँ पर ये क्रॉस नहीं कर पाया और यहाँ से ये गिर गया, और जब ये यहाँ पर से गिरा तो यहाँ पर इसने एक SUPPORT बनाया, तो इसके लिए ये क्या हो गया SUPPORT. बट इससे पहले भी यहाँ पर एक SUPPORT बना था, हम या, यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर देखिए ये ये जो पर्टिकुलर लेवल था, ओके, ये यहाँ पर एक SUPPORT का काम कर रहा था, बट इसने यहाँ पर SUPPORT तोड़ा यहाँ पर ब्रेकडाउन दिखाया, थोड़ा बहुत यहाँ पर गिरा और यहाँ पर एक SPORT बनाया। तो इस तरीके की जो लाइंस होती है ओके वो यहाँ पर बताती है कि ये SPORT का काम करती हुई दिखाई देती है। तो जो नीचे की तरफ बनता है ओके वो यहाँ पर SPORT बनता जाता है और जो ऊपर की तरफ बनता है जो वो RESISTANCE बनता जाता है, जो कि अभी आप यहाँ पर देखेंगे। तो इसी CHART में अब मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पर देखिए ये SPORT नजर आया ओके। अब यहाँ पर दो यहाँ पर लाइन यहाँ पर आपको ड्रॉ होती हुई दिखाई दी, एक यहाँ पर SPORT था, इसके बाद एक यहाँ पर SPORT था ओके। और ऊपर की बात करें तो ये इसके लिए RESISTANCE था। इसने यहाँ पर देखिए यहाँ पर यहाँ पर कोशिश करी थी एक बार इसे तोड़ने की, दूसरी बार इसने यहाँ पर कोशिश करी इसे तोड़ने की, ये भी सक्सेसफुल नहीं हो पाया और नीचे की तरफ आता हुआ दिखाई दिया। अब जब यहाँ पर हम ट्रेंड लाइन के बारे में चीजें सीखेंगे अगली क्लासेस में कल, तो यहाँ पर आपको चीजें समझ में आएगी कि यहाँ पर ही क्यों रुका ओके, यहाँ पर चीजें क्यों रुकी। इसके बाद यहाँ पर ये यहाँ पर आके भी रुक सकती थी, यहाँ पर आके भी रुक सकती थी, वो यहाँ पर ट्रेंड लाइन में आपको चीजें समझ में आएगी। तो यहाँ पर देखिए नीचे आई, नीचे आने पर देखिए एक बार कोशिश करी इसने, फिर दूसरी बार कोशिश करी और तीसरी बार भी यहाँ पर देखिए यहाँ पर कोशिश करी, फिर भी नहीं तोड़ पाया, बस चौथी बार यहाँ पर इसने कोशिश करी, यहाँ पर अच्छी खासी देखिए वॉल्यूम आए, वॉल्यूम आके यहाँ पर चीजें ऊपर जाई, ऊपर गई और यहाँ पर जब यहाँ पे चीजें ऊपर गई तो यहाँ पर इसने ब्रेकआउट दिया और ब्रेकआउट होने पर और जब यहाँ पर चीजें दोबारा नीचे आई तो हम यहाँ पर बाइंग करते हैं और जब यहाँ पर बाइंग करते हैं तो यहाँ पर देखिए अच्छा खासा प्राइस मूवमेंट होता है और प्राइस मूवमेंट होता है तो अच्छे खासे हमें यहाँ पर क्या बनते हैं, यहाँ पर रिटर्न बनते हुए नजर आते हैं। इसे रिट्रेसमेंट करते हैं, जब ऊपर से यहाँ पर नीचे आते हैं तो ये रिट्रेसमेंट होता हुआ नजर आता है। अब देखिए अब यहाँ पर ये RESISTANCE था, ये यहाँ पर SPORT नजर आ रहे थे। अब क्या हुआ, अब यहाँ पर एक लाइन और हमने यहाँ पर ड्रॉ करी, यहाँ पर देखिए ये, अब जब इस लाइन को क्रॉस करेगा, इस लेवल को, ये जो लाइन दिखाई दे रही है इस लेवल को क्रॉस करेगा तो यहाँ पर ये तब बनेगा, यहाँ पर ब्रेकआउट होता हुआ नजर आएगा। तो देखिए यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ, ये इसके लिए RESISTANCE था ओके, जो कि यहाँ पर RESISTANCE था और यहाँ पर ये बन गया SPORT. देखिए पहले यहाँ पर ये था RESISTANCE ओके, ये था SPORT. अगेन यहाँ पर ऊपर गया ओके, यहाँ पर इसने कोशिश करी, ये RESISTANCE एज इट इज बना हुआ था तो ये RESISTANCE था, यहाँ पर ये बन गया SPORT ओके। यहाँ पर मैं आपको एक लाइन दिखा देता हूँ, तो यहाँ पर एक, यहाँ पर एक SPORT बनता हुआ यहाँ पर नजर आया। अब क्या हुआ, यहाँ पर ये SPORT, ये जो कि यहाँ पर नीचे तो SPORT नहीं बना, बट नीचे से ही यहाँ पर बार बार इसने दो तीन बार कोशिश करी तो हमने समझ लिया कि यहाँ पर एक SPORT बन गया। ऊपर RESISTANCE एज इट इज था, यहाँ पर भी इसने कोशिश करी, यहाँ कोशिश करी, यहाँ कोशिश करी, यहाँ पर कोशिश करी और इसने यहाँ पर से ब्रेकआउट दिया। अब यहाँ पर बन गया ये इसके लिए। अब जैसे ऊपर गया इसने एक हाई बनाया तो ये इसके लिए RESISTANCE बन गया। जब तक इस लेवल को क्रॉस नहीं करेगा, इस लाइन को क्रॉस नहीं करेगा, तब तक ये RESISTANCE बना हुआ है। और नीचे जब तक ये बार बार इसी लेवल पर आ रहा है तो ये इसके लिए बन गया SPORT. जो यहाँ पर पहले RESISTANCE था वो यहाँ पर इस लेवल पे आके बन गया SPORT. अब, अब यहाँ पर इसने क्रॉस किया, क्रॉस करने के बाद ये इस लेवल पे गया ओके। यहाँ पर देखिए अब अगेन यहाँ पर ये RESISTANCE था, इसने यहाँ पर ये क्रॉस किया, इसने यहाँ पर क्रॉस किया, तो ये RESISTANCE यहाँ पर ये SPORT, अब ये SPORT बन गया, फिर ये RESISTANCE यहाँ पर था, फिर इसके बाद भागा दिया तो यहाँ पर देखिए ये RESISTANCE बन गया ओके, ये SPORT बन गया, फिर ये भागा तो यहाँ पर ये RESISTANCE बन गया, यहाँ पर ये SPORT बन गया। इस तरीके से ये चीजें होती हुई दिखाई दी।
और ये यहाँ पर इस तरीके से काम करती हुई दिखाई देती है। तो एक लेवल क्रॉस होने के बाद, RESISTANCE यहाँ पर क्रॉस होने के बाद वो SUPPORT बन जाता है और SUPPORT क्रॉस होने के बाद वो RESISTANCE बन जाता है। देखिए अभी केस में क्या हो रहा था कि ये बार बार यहाँ पर SUPPORT, यहाँ पर RESISTANCE बन रहा था, ऊपर एक एक करके RESISTANCE, एक एक ऊपर करके ये क्या बन रहा था, यहाँ पर बन रहा था SUPPORT. बट अगर अभी की बात करें तो अभी यहाँ पर क्या होता हुआ नजर आ रहा है, अब इसका अपोजिट होता हुआ नजर आ रहा है। क्या से, यहाँ पर आप देखेंगे ये इसका क्या था, RESISTANCE. ओके, ये यहाँ पर RESISTANCE बना और यहाँ पर इसका ये क्या बन गया, SUPPORT. ओके, इसने यहाँ पर कोशिश करी, फेल हो गया, फिर नीचे आया तो यहाँ पर इसका देखिए SUPPORT एज इट इज यहाँ पर वैलिड था। यहाँ पर अगर हम बा, बात करें ये एज इट इज यहाँ पर इस लाइन पे यहाँ पर वैलिड था SUPPORT, तो ये SUPPORT यहाँ पर इस था और RESISTANCE था यहाँ पर, तो RESISTANCE तो यहाँ पर क्रॉस नहीं कर पाया, बट यहाँ पर इसने SUPPORT को तोड़ दिया। तो अब इसके लिए ये RESISTANCE बन गया और SUPPORT क्या बन गया, SUPPORT बन गया ये। ओके, और अगर ये आगे चल के क्या होता है, इसमें ही इस पर्टिकुलर पीरियड पे इसे तोड़ देता है, ओके, तो ये इसके लिए दोबारा RESISTANCE बन जाएगा और ये SUPPORT. तो ये पूरी की पूरी RESISTANCE और SUPPORT की कहानी होती है। जो इस चीज को समझ जाता है, ओके, वो अच्छा खासा यहाँ पर पैसे कमाता हुआ नजर आता है। तो हमें इसी लाइन को, इसी चीज को यहाँ पर समझ के यहाँ पर चीजें यहाँ पर करनी पड़ती है, ताकि हमें यहाँ पर समझ में आए कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये यहाँ पर RESISTANCE था। इसके बाद हम यहाँ पर बात करें, यहाँ पर ये इसके लिए क्या था, ये इसके लिए SUPPORT था। ओके, और जैसे ही ये SUPPORT यहाँ पर इसने तोड़ा, और इसने यहाँ पर RESISTANCE तोड़ा, तो ये यहाँ पर SUPPORT यहाँ पर बनता हुआ नजर आया। ओके, ये SUPPORT यहाँ पर बन गया, दोबारा यहाँ पर एक दिखा रहा हूँ, तो यहाँ SUPPORT बन गया और ये RESISTANCE बन गया यहाँ पर। जैसे ही इसने यहाँ पर ये RESISTANCE को तोड़ा, ओके, तो ये RESISTANCE यहाँ पर आ गया। ओके, और SUPPORT कहाँ पर आ गया, SUPPORT आ गया यहाँ पर। ओके, इसके अलावा यहाँ पर दोबारा देखेंगे, इसने इस लेवल को तोड़ा, इस ब्रेकआउट दिया, तो ब्रेकआउट होने के बाद ये यहाँ पर इसका RESISTANCE बन गया, ये वाली लाइन, और ये SUPPORT, ये SUPPORT बन गई। अगेन यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर इसने इस लाइन को यहाँ पर तोड़ा, ओके, ब्रेकआउट दिया इस वाली पर्टिकुलर पीरियड को। यहाँ पर देखिए ये जो लाइन है, ओके, यहाँ पर इसने इस लाइन को तोड़ा, ओके, तो ये RESISTANCE यहाँ पर जैसे ही टूटा, आ, तो यहाँ पर ये RESISTANCE बन गया और SUPPORT क्या बन गया, SUPPORT बन गया ये वाला। ओके, ये नीचे वाला इसका SUPPORT बन गया। जो RESISTANCE था वो SUPPORT बन जाता है, जो SUPPORT था वो RESISTANCE बन जाता है। अब इस केस में जब नीचे आ रहा है, डाउन ट्रेंड चालू है, ये अप ट्रेंड चालू थी तो यहाँ पर ये इस तरीके से काम कर रहा था, बट यहाँ पर अब डाउन ट्रेंड चालू है तो डाउन ट्रेंड में क्या हो रहा है, डाउन ट्रेंड में जैसे ही ये, ये भी SUPPORT था, ओके, इसने यहाँ पर ये तोड़ा तो ये इसके लिए RESISTANCE बन गया और ये SUPPORT यहाँ पर नीचे आ गया। अब यहाँ पर इस लेवल को तोड़ा इसने तो ये तो इसके लिए RESISTANCE बन गया और ये अब इसके लिए SUPPORT बन गया। अब जैसे ही यहाँ पर और नीचे जाएगा, ओके, अगर यहाँ पर और गिरावट होती है तो ये बन जाएगा इसका RESISTANCE, और चीजें अगर नीचे आ जाती है जैसे कि यहाँ पर आती हुई दिखाई दे रही है ये लाइन जो बन रही है, जो कि मैं आपको ट्रेंड लाइन में समझाऊंगा, तो ये यहाँ पर SUPPORT बनता हुआ नजर आएगा। तो इस तरीके से SUPPORT और RESISTANCE यहाँ पर बनते हुए नजर आते हैं। और SUPPORT और RESISTANCE की कहानी केवल इतनी ही होती है ताकि आपको चीजें समझ में आ जाए कि यहाँ पर चीजें यहाँ पर रुकती हुई नजर आएगी तो यहाँ पर रुकेगी तो हम यहाँ पर बाइंग करेंगे, और यहाँ पर अगर ऊपर के लेवल पे यहाँ पर आएगी तो हम यहाँ पर सेल करेंगे। तो यही चीजें यहाँ पर समझ में आती है। बट अगर हमें डाउन ट्रेंड चालू है तो अब जैसे कि यहाँ पर गिरावट चालू थी तो यहाँ पर गिरावट हो रही थी, अब यहाँ पर गिरावट चालू है तो यहाँ पर गिरावट हो रही है, तो यहाँ पर चीजें अलग से डिफाइन करेंगे। और यहाँ पर जब अप ट्रेंड चालू होगा तो अप ट्रेंड, जो कि थोड़े बहुत टाइम में छह महीने एक साल बाद जब अप ट्रेंड चालू होगा तो ये चीजें दोबारा चेंज होती हुई नजर आएगी और हम अच्छा खासा पैसा इसके अकॉर्डिंग कमाते हुए नजर आएंगे। तो यही पूरी की पूरी SUPPORT और RESISTANCE की कहानी होती है। होप आपको यहाँ पर समझ में आया होगा कि SUPPORT क्या होता है, RESISTANCE क्या होता है। और अगर फिर भी नहीं आया तो एक बार जरूर बताइएगा, दोबारा यहाँ पर एक शॉर्ट में यहाँ पर चीजें दूसरे CHART पे यहाँ पर बताई जाएगी। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much, God bless.